नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। आज Uttarakhand कैबिनेट की अहम मीटिंग होने जा रही है, जिसमें कई मुद्दों पर मोहर लग सकती है। आपको बता दें कि सचिवालय में होने वाली धामी कैबिनेट की महत्वपूर्ण बैठक में Uttarakhand की नई खेल नीति को मंजूरी मिल सकती है। इसका इशारा खुद सीएम धामी पहले ही कर चुके हैं। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में होने वाले इस बैठक में खाद्य और नागरिक आपूर्ति, कृषि, उद्यान, राजस्व, पर्यटन, स्वास्थ्य से जुड़े प्रस्ताव पर चर्चा भी हो सकती है। Uttarakhand सचिवालय के विश्वकर्मा भवन में मौजूद वीर चंद्र सिंह गढ़वाली सभागार में आज शाम आपको बता दें 5 बजे मंत्रिमंडल की महत्वपूर्ण बैठक होगी और इसमें मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की अध्यक्षता में ये बैठक की जाएगी। आपको बता दें कि सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार कैबिनेट बैठक में Uttarakhand की नई खेल नीति को मंजूरी मिल सकती है। सीएम धामी ने एक बयान में कहा कि प्रदेश सरकार राज्य के खिलाड़ियों के लिए खेल नीति में कई नए प्रावधान कर रही है। इससे राज्य के खेल और खिलाड़ियों दोनों को फायदा होगा। सीएम धामी ने कहा कि प्रदेश के खिलाड़ियों को अपनी प्रतिभाओं को दिखाने के लिए किसी पर आश्रित न होना पड़े, सरकार उनकी चिंता करेगी। बैठक में राशन डीलरों का अंशदान बढ़ाने, सरकारी क्षेत्र के उद्यानों को लीज पर देने और विभागीय सेवाएं को प्रस्ताव भी इसका आ सकता है। आपको बता दें 3% महंगाई भत्ते के अलावा कर्मचारियों और सेवा नियमावली से जुड़े विषयों पर फैसला आ सकता है। और आज होने वाली मंत्रिमंडल की बैठक में आने वाले शीतकालीन सत्र से संबंधित भी कई विषय आ सकते हैं। आपको बता दें कि आने वाली 7 और 8 दिसंबर को गैरसैंण में शीतकालीन सत्र होने जा रहा है और ऐसे में शीतकालीन सत्र में लाए जाने वाले अध्यादेश और विधेयकों को लेकर कैबिनेट में मंजूरी दी जा सकती है। तो ऐसे में आज आपको बता दें कि Uttarakhand की ये कैबिनेट बैठक होने जा रही है। शाम 5 बजे ये कैबिनेट की बैठक होगी। सीएम की अध्यक्षता में ये बैठक होने जा रही है। नई खेल नीति पर मोहर जो उसका प्रस्ताव है उस पर इस कैबिनेट बैठक में मोहर लग सकती है। हालांकि तमाम और प्रस्ताव भी हैं जो कैबिनेट में रखे जा सकते हैं, लेकिन खास यही है कि नए खेल नीति जो है उसके प्रावधान जो है उस पर रहेगा और इससे राज्य के खेल और खिलाड़ियों दोनों को ही फायदा होता नजर आएगा। क्योंकि आपको ये भी बता दें कि सीएम पुष्कर सिंह धामी पहले भी ये कह चुके हैं, उन्होंने कहा था कि प्रदेश के खिलाड़ियों को अपनी प्रतिभाओं को दिखाने के लिए किसी पर आश्रित ना होना पड़े, सरकार उनकी चिंता करेगी।
तो आज Uttarakhand में ये बड़ी कैबिनेट की बैठक होने जा रही है। शाम को 5 बजे ये कैबिनेट बैठक होगी और कई प्रस्ताव इस कैबिनेट बैठक में रखे जाएंगे जिन पर मोहर लग सकती है। लेकिन सबसे अहम यही माना जा रहा है कि नई खेल नीति जो प्रदेश में खिलाड़ियों के लिए बनाई जाएगी उस पर मोहर लग सकती है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि इस बैठक में राशन डीलरों का अंशदान बढ़ाने, सरकारी क्षेत्र के उद्यानों को लीज पर देने और साथ ही ऐसे तमाम प्रस्ताव आ सकते हैं। वहीं 3% महंगाई भत्ते के अलावा कर्मचारियों और सेवा नियमावली से जुड़े विषयों पर भी फैसला आ सकता है। तो ऐसे में ये कैबिनेट बैठक होगी। और आपको ये भी बता दें कि 7 और 8 दिसंबर को गैरसैंण में शीतकालीन सत्र भी Uttarakhand में होने जा रहा है। उसमें अध्यादेश, उसमें जो विधेयक लाए जाएंगे उस पर भी आज उस कैबिनेट बैठक में बात हो सकती है। तो आज ये बड़ी कैबिनेट बैठक Uttarakhand में होने जा रही है। आपको बता दें कि 7 दिसंबर और 8 दिसंबर को गैरसैंण में शीतकालीन सत्र होने जा रहा है और ऐसे में उस शीतकालीन सत्र के दौरान अध्यादेश और विधेयकों को लेकर भी कैबिनेट में मंजूरी दी जा सकती है। यानी कि कई प्रस्तावों पर आज इस कैबिनेट बैठक में मोहर लग सकती है।